हाय ऑल, welcome है आपका Samad's Kitchen में। और जब हम कोई बोरिंग सा खाना खा रहे होते हैं तो हमें लगता है काश एक चटपटा तीखा अच्छा सा खट्टा अचार मिल जाए तो खाने में जान पड़ जाए। तो सर्दियों का स्पेशल अचार है हमारा mix veg achar. तो इसको बनाना बहुत ही आसान है और टेस्ट में लाजवाब है बिल्कुल। जैसे ही आप इसका बर्तन खोलेंगे ऑटोमेटिकली आपके मुंह में पानी आ जाएगा, इतना मज़ेदार अचार है ये और बनाना भी आसान है। तो चलें इसको हम बनाना शुरू करते हैं और उससे पहले आप प्लीज़ Samad's Kitchen को सब्सक्राइब कर दें ऐसे ही अच्छी रेसिपी पाने के लिए। तो हमारे पंचमेल अचार को बनाने के लिए यहाँ में मैंने पांच तरह की सब्जियाँ ली हैं, गोभी, मूली, गाजर, मिर्च और नींबू। तो गोभी और सारी सब्जियों को हम अच्छी तरह से छील के काट लेंगे और अच्छी तरह से साफ़ करके धो लेना है। तो ये सब सब्जियाँ ऑलरेडी धुली हुई हैं। अब मूली के मैं टुकड़े काट रही हूँ, पहले उसकी ऊपरी छिलका निकाल दिया है। तो थोड़े मीडियम साइज़ के टुकड़े काटना है और इस तरह से लंबा लंबा काट लेना है। और साइज़ आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हैं, आपको जो शेप पसंद हो उस तरह से भी काट सकते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये इधर से मैंने गाजर भी काट लिया है, मैं थोड़ा लंबा और पतला काट रही हूँ। और देखिए इस तरह से, इसी तरह से हमें सारी सब्जियों को काट लेना है। और देखें आप सब्जियां कोई सड़ी ना हो, फ्रेश सब्जियां लें तो ज़्यादा अच्छा है, उससे अचार बहुत ज़्यादा देर तक चलता है, लाइफ बढ़ जाती है उसकी। और बस इसी तरह से गोभी को भी काटना है। गोभी बहुत अच्छा है सीज़न में, इस टाइम पे बहुत अच्छा गोभी आता है। तो इसको हमको ऐसे थोड़े छोटे पीसेस में काट लेना है और ये जो इनका डंठल वाला पार्ट है उसको निकाल देना है। और चेक कर लें कि कीड़े ना हो, वैसे तो कीड़े नहीं होते हैं आजकल, लेकिन फिर भी आप देख लें गोभी में चांसेस होते हैं कीड़े के। और अब ये बड़ा वाला नींबू है, आपके पास जो भी नींबू है आप वो ले सकते हैं। तो इसके भी मैं छोटे छोटे पीसेस काट कर रही हूँ। और सब्जियाँ ऑलरेडी वॉश्ड हैं, तो क्योंकि नींबू को हम छिलके के साथ ही इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पे ये सारे छोटे छोटे पीसेस ऐसे कट कर लेना है। तो अब ये सारी सब्जियाँ कट के ये नींबू भी कट गया है और दूसरी सब्जियाँ भी कट चुकी हैं। और अब है मिर्च, मिर्च के भी हम डंठल तोड़ लेंगे, डंठल का कोई काम नहीं है, तो इस तरह से डंठल तोड़ लें और बीच में से इनके थोड़े पीसेस कर लें, चाहे तो आप ऐसे भी डाल सकते हैं, तो लेकिन पीसेस कर लेंगे तो उसमें अच्छा तीखापन आएगा। तो ये मिर्च कट गए। तो यहाँ पे ये सारी सब्जियाँ तैयार हैं। साथ ही साथ मैं आपको इसमें अचार को शेल्फ़ लाइफ बढ़ाने की भी टिप्स दूंगी इसमें। और तो अब मुझे करना क्या है, ये सारे जितनी भी सब्जियां हमने कट की हुई हैं ये सूखी लेनी है और इसके बाद इनको जो है तो एक बॉल में डाल लेना है। बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे जिसमें हम मिर्च नहीं डालेंगे, तो मिर्च को बाद में डालना है। और इसमें डालेंगे हम डेढ़ चम्मच नमक और हल्दी, इन सबको डाल के मिला के हम चाहे तो आप रात भर के लिए या दिन भर के लिए रख दें। और क्योंकि इससे फिर क्या होता है, इसमें सब्जियों में जो भी एक्स्ट्रा वाटर होता है वो सब निकल जाता है और नमक इसमें अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाता है। और तब तक हम यहाँ पे अपने अचारी मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है ये एक चम्मच काली वाली सरसों और जिसको राई कहते हैं बड़ी वाली, और ये पीली सरसों है, तो दोनों एक एक चम्मच ले लिया। और ये लिया मैंने एक चम्मच ज़ीरा।
और अब यहाँ पे ले रहे हैं धनिया। धनिया जो खड़ी धनिया होती है, सारे खड़े मसाले हैं, ये दो चम्मच धनिया है। और मोटी वाली सौंफ, मोटी सौंफ लेना है, इस चीज़ का ध्यान रखें। और इसके साथ में मैंने ली है आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को थोड़ा कम लिया है, अजवाइन डाइजेस्टिव होती है और ये सारे मसाले जब आपस में मिलते हैं तो ये बहुत अनोखा फ्लेवर देते हैं। मसालों को हमें थोड़ा सा भूनना है, थोड़ा इन the sense कि इससे बहुत अच्छी इनकी खुशबू आएगी और धीमी आंच पे भूनना है। मसाला भूनते टाइम हमें ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखनी है कि आपको बहुत तेज़ आंच पे नहीं भूनना है और इनको जलने बिल्कुल भी ना दें। तो भूनना कब तक है? जब तक कि ये आपका पॉपिंग साउंड आएगा। और ये देखिए कि जो हमारी राई और ये सरसों पड़ी थी ना, ये सब ये सब चटकने लगेंगी, तब तक आपको भूनना है। और आंच को बिल्कुल धीमे रखना और बीच में चलाते रखना है, क्योंकि मसालों से ही ज़्यादा फ्लेवर आता है और ये बहुत स्पेशल मसाला होता है और इसको हमको ध्यान रखना होता है। अगर ये जला तो फिर सारी चीज़ें ख़राब हो जाती हैं। तो यहाँ पे मैं मिक्सी में पीस रही हूँ। आप चाहें तो हाथ से, खल मूसल में जैसे चाहें महीन कर सकते हैं इसको। तो बहुत ज़्यादा महीन नहीं, दरदरा पीसा है इसको। और अब ये हमारा स्पेशल मसाला तैयार है। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ सरसों का तेल, इसको गरम कर लिया और धुआं आने तक इसको गरम करेंगे। और जब ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा, अब ये गर्म हो चुका है, मैंने गैस बंद कर दी है। थोड़ी देर ठंडा होने के बाद इसमें हम आधा चम्मच हींग डाल देंगे। तो हींग को भी आप देख लीजिएगा, अगर आपकी बहुत तेज़ हींग है तो फिर और कम डालें। तो ये ज़्यादा तेज़ वाली हींग नहीं है तो मैंने आधी चम्मच डाली है। इसको ठंडा हो जाने दें। तो ये इधर सब्जियों में जो हमने नमक और हल्दी मिला के रखा तो उसको टाइम हो चुका है। अब मैं इसको जो है तो एक बड़ी छन्नी में ऐसे पलट लेती हूँ। तो इसमें आप देखेंगे कि पानी निकला है, इसमें सब्जियों ने पानी छोड़ा है, सारा मॉइस्चर निकल गया है इसका। और सब्जियों को फिर आप बाद में थोड़ा सा और सुखा सकते हैं, जिससे क्या होता है कि इसकी लाइफ और बढ़ जाती है। अगर आपको बहुत देर तक, मतलब एक साल तक के लिए स्टोर करना है या ज़्यादा टाइम तक के लिए स्टोर करना है तो सब्जियों का पानी अच्छी तरह से सुखा लें। पर क्योंकि मुझे यहाँ पे इंस्टेंट खाना है तो मैंने पानी बहुत ज़्यादा नहीं सुखाया है। और अब ये जो है तो हम मिर्च इसमें डाल देंगे। और मिर्च डालने के बाद इसमें डाला लाल पिसा हुआ मिर्च और काला नमक। काले नमक से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और डाइजेस्टिव भी हो जाता है, बहुत अच्छा टेस्ट डेवलप होता है इसका। और ये डाली कलौंजी आधी चम्मच और नमक थोड़ा सा और डाल दिया क्योंकि नमक पानी के साथ निकल चुका है। अब ये तेल ठंडा हो गया, हींग वाला तेल, अब इसको भी इसके साथ मिक्स कर दिया। तो ये सारी चीज़ें हमने इसमें डाली हैं। अभी वो जो मसाला तैयार किया है वो हमारा रखा हुआ है और इनको हम अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं ताकि ये सारी चीज़ें थोड़ी थोड़ी सी मिक्स होती जाएं। और देखेंगे आप, देखिए अचार का कलर कितना अच्छा आ रहा है, कितना अच्छा लग रहा है, इतना टेम्पटिंग लग रहा है इसको, मतलब देख के ही आपको खाने का मन करेगा, भूख आपकी चार गुना बढ़ जाएगी अचार को देखते ही। बहुत ही टेस्टी अचार बनता है ये बहुत।
तो अब हम ये अपने पिसे हुए मसाले, जो कि खड़े मसाले हमने भून के पीसे थे, उनको मिला देते हैं। और इस मसालों को डालते ही एक अलग सा बहुत अच्छी सी खुशबू आएगी और बहुत अच्छा सा फ्लेवर डेवलप होगा। और उसके साथ साथ हम सिरका डाल देते हैं। तो सिरका इसमें खट्टापन लाता है और साथ साथ इसको प्रिजर्व भी करता है, यानी कि सड़ने से बचाता है। सिरका डालने से अचार के सड़ने का डर ख़त्म हो जाता है। और और अचार को सड़ने से बचाने के लिए और भी क्या चीज़ें हम कर सकते हैं तो वो भी चलिए मैं बता देती हूँ। तो हमें करना क्या होता है, अचार को धूप दिखाना अच्छा होता है। अगर आपके पास धूप है तो धूप ज़रूर दिखाएँ, उससे अचार में महक बहुत अच्छी आती है और साथ में उसके सड़ने का डर भी ख़त्म हो जाता है। और अगर आप ज़्यादा देर के लिए रखना चाह रहे हैं, काफ़ी टाइम तक रखना चाहते हैं, सालों साल रखना चाहते हैं, तो अचार के जिस बर्तन में आप रखें उसको पूरा तेल में डिप कर दें और इस तरह से देखिए मिक्स कर दिया है। और मिक्स करने के बाद मैं अभी भी इसको धूप दिखा के ही भरूँगी। तो मैंने एक दो चार घंटों के लिए इसको धूप दिखा दी थी, तो अभी ये धूप में रखा हुआ है। और उसके बाद एक दिन पूरा धूप दिखाने के बाद अब मैं इसको अचार वाले बर्तन में, जिसमें कि मैंने अच्छी तरह से इसको सुखा लिया था, बिल्कुल भी नमी नहीं रहनी चाहिए अचार जिसमें आप भर के रख रहे हैं, जिसमें स्टोर करना है। और पानी से ही, नमी से अचार सड़ता है, तो पानी से बचाना होता है। और तो अगर आपका ये सूखा नहीं है, धूप में सुखा लें या फिर कपड़े से अच्छी तरह सुखा लें, कैसे भी करके बर्तन को सुखा लें, कांच के बर्तन में स्टोर करें या फिर वो चीनी मिट्टी वाले जो पुरानी बर्नियाँ होती थी उसमें स्टोर करें अचार, प्लास्टिक में ना करें, वो सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है। तो इस तरह से मैं भरने के बाद भी बर्नर इसमें बर्तन में मैंने फिर इसके बाद भी इसमें धूप दिखाई, क्योंकि धूप दिखाने से बिल्कुल सड़ने का ख़तरा ख़त्म हो जाता है। तो अगर आपके पास धूप नहीं है तो फिर आप ये करें कि अचार में ज़्यादा तेल भर दें और सिरका भी ज़्यादा डालें। तो सिरका से खटास ज़्यादा आ जाती है बहुत ज़्यादा, और तेल डालने से प्रिजर्वेटिव का काम करता है, इसके सड़ने का डर ख़त्म हो जाता है। और जब भी आप अचार इस्तेमाल करें तो अलग से निकाल के रख लें, डेली वाला और जो रखने वाला है उसको अलग रखें। बस इसी तरह से आप अपने अचार को बचा सकते हैं। Thanks for watching.